हेलो एब्रिवान वेल्कम बैक मैं हूँ प्रियंका और आज मैं आ गई हूँ एक नए ब्लोग के साथ इसी तरह की दुर्गापुजा के अपडेट्स के लिए आप मेरे चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट भी कीजिए और यह जो ब्लोग है यह है दुर्गापुजा का वीडियो लेके और यह दुर्गापुजा सबसे चर्चे में है और सबसे जादा पॉपुलर भी हो चुका है अभी और इस वीडियो में मैं मंडप के बाहर के साथ तर इंटेरियर भी दिखाऊंगी तो सबसे पहले मैं दिखाती हूँ यहां के टाइप का जैसे यहां पर सिमेंट से कॉंस्ट्रक्शन चल रही है और यह जो है यह मुझे लग रहा है एक फाउंटेन बन रहा है जैसे ट्विन टावर के सामने फाउंटेन होता है वैसे ही यह बन रहा है और आज का वीडियो में सबसे यादा मुझे खूपसूरत लग रहा है यह स्काई स्काई बहुत ही खूपसूरत है वेदर भी बहुत ही अच्छा लग रहा है और सामने जो हमारा ट्विन टावर है बहुत दिख रहा है इसका जो हाइट है बहु है 150 फीट मतलब देर सो फीट लंभाई है इसका जो की एक्षियल मलेशा के टावर जितना ही है और यह बाहर का व्यू है और यह सब बैम्बु से बना हुआ है यहाँ पर बहुत सारे बैम्बु का काम चल रहा है बहुत ही तेजी से और बहुत लोग एक साथ काम कर रहे हैं तो बाहर का जो यह बहुत ही खूबसूरत लग रहा है अभी इतना खूबसूरत लग रहे तो यह बनने के बाद कितना कूबसूरत लगेगा और कुछी दिन बाकिया अभी तो जाएगा नडिढ एक झाल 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 तो अभी चलते हैं अंदर के तरफ अंदर का जो इंटेडियर है बो दिखाती हूँ अभी तो अभी अंदर में आने के बाद मैं देख रही हूँ चाड़ो तरफ ग्लास लगे हुए है यहाँ पर सारे ग्लास का काम चल रहा है सारे ग्लास के टायल भी है जो की कटिंग करके यहाँ पर काम चल रहा है दिखने में ग्लास जैसा है लेकिन एक्शियल में ये फाइवर है आभी ग्लास का सेटिंग हो रहा है चारो तरफ और यही पर यह जो जगा यहापर मादुरगा का भी स्थापण होगा और ग्लास का काम जो है उसके उपर लाइट्स का भी काम होगा मतलब लाइट्स रिफ्लेक्ट होगी बाद में वो होगा लेकिन ये बनने के बाद बहुत ही खुबसूरत लगेगा अभी बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है हुआज ज्मार्ख लूए। को बाहन तो फिर ये था कोला नी लुमिनेस कलाप का दुरवापोजा का वीडियो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें जरूर से जरूर शेयर कीजिए कमेंट कीजिए उसके साथ मेरे चैनल को सबस्क्राइब भी कीजिए